तो आज मैंने बनाए थे दुपहर में दाल चावल जूंकि थोड़े बहुत बच्चे भी है मैं आपको दिखाते हूं तो कि यह रही मेरी दाल और यह चावल लेकिन डिलर में कुछ अलग स्पेशल खाने का मन था तो मैं लिभू हटो मैंने सुबह बुर्ता बनाया था यह मै तो मैं बनाने जा रही हूं देरे से बताते हूं कचोड़ी बच्चों के लिए शर्प्राइज है तो मैं बना लेती हूं अब प्पे दिखाते लिए अब बनाते हैं जल्दी से कचोड़ी और यह वाली जो कचोड़े ने बिल्कुल इंस्टेंट थी अच्छा पहले में सब्सक्राइज है तो मैं अब इसे ही बना लेते हैं अब मैं मतलब पूरा डीपली वह नहीं कर रहे हूं क्योंकि मैं बहुत जादा थक जाती हूं मुझे लोग ट्रॉल भी गरते ज्यादा तर लोग आचकल बहुत पता नहीं क्यों इतनी ट्रॉल करने लगें तो यही कहते तो बढ़ी सही रहती हो तब तुम्हें कहीं दर्द तकलिफ नहीं होती जानती है तो यह तो हर लड़की साथ होता है मतलब से सुष्षाल में ज्यादा एक्टिव रहती है क्योंकि रिस्पोनसिबिलिटी होता है हम नहीं करेंगे तो कौन करेंगा और शायद फिर भू हमारे नकरें भी जो माबाप जिल सकते हो और नहीं जिल सकता आप कैसे सूच सकते हो कि कोई और जिल लेगा अमदलब मेरे जो हस्बें नहीं जिल पाएंगे और लोग जो मतलब बहुत जादा मतलब प्यार करने वाले या धिहान रखने वाले तो वह शायद अहर तरीकी गेना करें जिले लेकिन मेरे साथ यह केस है नहीं तो मैं तो बहिया अपनी लाइफ अपने तरीके से जीती हूं माईपें में बहुत सारे सुख मिलते हैं इashed झूट जाती है खहां गाते हैं moder cris मिरानल रोटीने में घृते हुआ कि मैंने डूपैर में सबसुदी बना लहतों चते चाइए मैंने दिन में डालचावल बना लिये थे अब यह आएंगे तो इन्हें खिला देंगे और अब तक जब यह कछ़ौडी बना रहे तो मुझे लग रहा था कि यह आएंगे इन्हें कछ़ौडे प्सन नहीं है तो मैंने सोच अखा था कि पराटे कहा हैंगे तो इन्हें पराटा बना के खिला दूगी, और दाल रोटी खाएंगे तो दाल रोटी चाओल ऐसे करे के खिला दूगी, बट यह आए नहीं थे, यह कहीं काम से चले गए थे, तो इन्होंने बताया भी नहीं नहीं आए दो जब हमने रात को फोन करा था हमें पता चला कि यह कचोडियां बन रही है अभी तो मैं फिलाल बच्चो की बना रही हूँ और फिर इसके बाद मैं इसी में थोड़ा सा नमाउख मेंचे एक्स्टर बढ़ा लूँगी और अपनी बनाऊंगी अच्छी बनी थी मतलब ऐसा नहीं है कि आप का नहीं सकते हैं बहुत टेस्टी थी हम कचोड़ी बनाते हैं तो बिलकुल यह ताबर तोड़ तोड ऊटी उतनी ताबर तोड़ना हो कि अपने अच्छी थी मज़ाया खा के तो बच्चे बहुत ज़धा खुश हो गए था बच्चों को यह था कि आपको अच्छों के एच्छी कुछ मेरे सब ही बच्चों को आज उनको पसंद नहीं है तो इस चीज में कोई भी उन पर नहीं है उनको तो बस सादा खाना पसंद आता है कि अबस सादा खाना होना चाहिए उनने ज्यादा नौन विज भी पसंद नहीं है ज्यादा तलाब होना भी पसंद नहीं है बस सादा खाना खाते हैं सादा जीवन को समझा देती हूं, ये दो मिनने आहिरा के लिए हैवी क्योंकि आयरा माश्याल्ला बड़ी है, वो हर चीज खा लेती है, मसाले साले हो भो सब खा, जब हायी है, थोड़ी सी मतलब इससे कम फिलिंगी और बड़ी सा एक झाया, इसके बाद मैंने शोनू की बनाई है जिसमें बिल्कुल फिलिंग नहीं है अलाकि शोनू भी मेचुका खाती है मैं इसको किलाती हूं दाल राइस अपना थोड़ा थोड़ा बहुत जादा नहीं थोड़ा थोड़ा में इसे में इंट्रिड्यूस करा दिये है अलाकि मैंने लिबा और आयरा को चर्षा आपना बस बच्चो की तो यहांपर मैंने बना ली है आप लोगो दिखा भी दिया अब मैं बस अपना पना प्र शुक की तो यहां पर मैंने फिलेंगा उसके अंदर नमक मीचा और थोड़ा सा तेज कर लोगे इसे बहुत अच्छा स्वादा आता है चटपटी बनती है अच्छी जो पुर्ता होता है यह मैं सैंविच के लिए बना के रखती हूं गर्मियों में तो सर्दियों में आप लोग को पता है मैं पराठो का हम बहुत क्यों कि अमारे बनाटे बहुत क्वाट खाया जाता है मेरे बच्चे भी शॉक से काते हूं फिर मैं भी खाई लेती हूं और हस्बन को पसंद है और गव्यों में मैं मतब यह बुर्ता चौक के रखती हूं यह भी हमेशा मिलेंगा आपको क्यों कि बच्छों को अब लोग अब लोग भी खा लेते हैं फिर आप से मिलते कहने के बाद और एक बच्चा हमारा यह रहा हुआ हो जो एक्साइटीड है तो अब मैं से खाना के लागते हुआ कैसे हैं आप लोग सब्सक्राइब करते हैं तो फिर नहीं करती है अपना चाहरा आपको एसे ना दिखाऊ ना थोड़ा तो मतलब मेकप वेकप की बात नहीं करती है लेकिन कम से कम थोड़ा रिलाक्स हों तब जाके मैं आप लोग से बात करते हैं आप लोग मुझे बताइए कमेंट करके कि आप लोग कैसे हैं मैं ठीक हूं अपनी जिंदेगे में बिजी हुआ है अच्छली अभी ममी थी तो मैंने शूट तो नहीं किया तो शायद हो मैंने ब्लॉग शू ऋब्रत वीडियो जो नहीं चेफी फिर चॉट वीडियो सरवर ढखके बनाई है पहले तो मैं मतलब ऐसे भी बना लिया करती थी आप लोग को बताए अब बाकि फिर अल्ला मालिक है अब उनकी खुशी थी बहुत जादा इसलार करें थी एक साल हो गया मुझे मना करते हुए लेकिन फिर मैंने अब बना ली है अब अल्ला मालिक है है पर मुझे पता है काफी लोग मुझे कमेंट करेंगे कि आप ने तो मना कर लिया था अब आप ऐसे क्यों कर रहे हो पहरा है कि आपने मैंने आपको पहले भी बताया था खैर यह मेरा बहुत एक यूट्यूब में काम करती हूं जो कि मुझे अच्छा लगता है लेकिन जो इ के लिए फिर में और यह में नहीं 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 तो एक सार्पीो आप 寂से क्या हुए हूंगी यूटिव शियां कि लूंगी तो आप लोग से देखना संथा अले तो मुझे ज़रा अर आयरा और अवी टुशन जा चुकी हैंँ और यह रहा की बहुत परिशान किया पूरा दिन और खुद भी बहुत कम सोई यह और मुझे भी नहीं सुने आजाओ आजाओ पेपी कुप पैदवाए हैं खुब खातेशदारी अपनी करवाई है सब काम करवाया है है अच्छा हो रही है आजाओ अंटी आजाओ अंटु आजाओ अंटु इसका मुड़ेती हो रहा है तो चलो आए रहा है और लिवजब आजाती है तो आप लोगो को दिखाऊंगे उनसे मिलभाऊंगे फिलाद अभी के लिए इतना ही कोई मतलब कोछ भी आगर आपको पुरा लगा तो उसके लिए भाई सौरी हमें क्या कर सकते हैं ठीक है मिलती ह कि दुपहर में ममी आए थी ना ममी की क्लों गए ना उसकी अगार रही भी जाए थी यह पटा ऐने गषाना कर छाया थी अब हैने यह एंखे पार है poi मने झाले चान की कल्या जाए बट फिर मैंने खाना का लिए यह बच्ता सब्सक्त बिखाए था मेर दो पूरा की पताता तो अब यह शाम को भी विकाएंगे अब यह भी बहुत जादा एसे थंडे नहीं होना है खा ली जाएंगे ऐखिक है तो मैं इन बच्चों को दुवारा से भी खिला देती और मैं भी खाती हम आप दुबारा काना चाहतीगे एगे हाट जा है, हाट जा है